वेल्कम फ्रेंड्स वेल्कम फ्रेंड्स आपके सामने है इसका मान कैसे निकालते हैं जर्द्यान देना किसी भी बेगती या इंसान कोई चीज की पावर को समझने के लिए पहले इसको ओपेण करना पड़ता है मतलब देखना पड़ेगा कि हाँ कितनी पावर है इसके अंदर है ना जैसे आप अगर किसी को जानते हो कि बहुत power है तो पहले आप उसकी detail निकालिए कि उसके आगे पीछे कौन कौन है क्या कैसे है उसका background क्या है तो आप जान जाओगे कितनी power है तो वैसे इसका हम लोग सब कुछ निकालेंगे तो जानेंगे इसकी क्या power है तो जैसे कि यहाँ दो बार लिखा है घात न तो इसको हम क्या करते है वही same to same number को दो बार गुड़ा करते है जितनी power बताएंगे उतना बार बस यही तो करना था यही तो इसका solution है गुड़ा कर लो जल्दी से जो लोग डर रहें उनको मैं बता दू दो का केबल दो में गुड़ा करना है बाकी कुछ नहीं करना है no tension सब कुछ छोड़ दो तो दो दुना चार हो गया ना आप ज़रा समझना यहाँ पर दो अंक पर दसंबलो है यहाँ पर दो अंक पर अगर दूसरी class नहीं देखी तो बटन में उपर लिंक दी गई होगी description में लिंक मिल जाएगी जब यह class खतम होगी इंडी स्क्रीन में आपको उसका दूसरा भाग का लिंक मिल जाएगी उसको जरूर देख लेना वहाँ पर इसको अच्छे से बताया है तो दो अंक पर दसंबलो यह दो अंक पर यह इस तरह से आपका चार अंक पर दसंबलो होगा चार अंक मतलब यह चार के बाद नहीं चार अंक एक दो तीन चार अंक तो एक अंक है ना इसको चार अंक बना लेंगे तीन जिरो बढ़ा के दूसरी कलास देखना महाँ पर यह सब क्लियर कर दिया हूँ तो इस तरह से आपका क्या होगा यह इसका अंसर हो जाएगा फाइनल में इसका अंसर हो जाएगा आगे देखना इसका तो सब लोग बता ले जाओगे ना यह 0.2 है इंटू 0.2 जड़ा ध्यान से देखना अभी बोर्ड मास का रूल चलेंगे लेकि जो आपका सभी का विल्कुल फैवरिट है थोड़ा रुक रुक के बोले ना आप लोगों की सिकायत भी तो बहुत आती है इसको गुड़ा करोगी यह विचार हो जाएगा लेकिन ध्यान देना इसमें इसमें अंतर है यहां पर दो दो अंक पर दसंबलो था यहां पर एक एक अंक पर है तो दो अंक पर दसंबलो लगेगा तो यहां पर केवल एक 0 बढ़ेगा और इस तरह से आपका यह इतना हो जाएगा बाद समझ में आ रही ने कुछ हजम हो रहा को नहीं हो रहा तो बिल्कुल टैंसर मत लेना हाजम उला नहीं खाना पड़ेगा सब हाजम हो जाएगा इंपर देखते रहना क्लास छोड़के मत जाना छोड़के ना जाना वादे हजार करके सुना है रहा इसको कैसे करेंगे इसको भी ऐसे लिख लेना है 0.1 into 0.1 लिख लिया एक का गुड़ा करना आता है ना एक का पड़ नहीं आता नहीं मतलब वान डिजिट तो टू डिजिट पर डेसिमल लगाओगे वान डिजिट अकेला था बेचारा तो इसके साथ एक और 0 लगा के क्या किया एक 0 लगा के इसकी जोड़ी बना दिया भाई रब ने बना दि जोड़ी है ना आगे चले आगला देखना चलिए आगे देखते हैं बोर्ड मास रूल बोर्ड मास रूल का पूरा यहां फर हम पोश्ट मार्डम करके दिखाएंगे आपको जी हाँ पोश्ट मार्डम और आपने सुना होगा अब थोड़ा धीरे धीरे बोलते हैं क्योंकि कुछ लोग कहते हैं बहुत जल्दी जल्दी बोल देते हैं और कुछ लोग कहते हैं कि बहुत टाइम लगाते हैं तो दोनों तरब तो हम की से जाते हैं चलिए कोशिस करते हैं अपने मन का करेंगे बोर्ड मास का फूल फार्म देख लीजिए पहले B मतलब होता है breakards breakards का हम आपको परिचे करवा दें देखी इनका मुख्रा देख लिजी ऐसे होते हैं ये O मतलब होता आफ कुछ लोगों को बड़ी दिक्कत होती है आफ क्या होता है ऐसे question में मिल जाता है 3 बटा 2 का 5 परसाद या 3 बाइ 2 आफ 5% इसका मतलब बस यही होता बाकी कुछ नहीं D मतलब होता है division division का एक मतलब होता है mandal जैसे एक mandal में कई जिले होते हैं लेकिन यहाँ पर जिलो राजे से कोई मतलब नहीं यहाँ पर हम कर रहे हैं जोड़ घटाना गुड़ा भाग तो यहाँ पर division का मतलब होता है भाग जैसे 32 divided by 2 कुछ बुझा रहा है न यह मतलब multiple multiple मतलब होता है गुड़ा करना जैसे 19 into 7 19 सत्य कितना होगा बताना कमेंट करके मुझे नहीं आता आगे देखना A मतलब होता 8, 8 मतलब होता है 397 प्लस क्या है 32 बात समझ रहा हो न यह मतलब होता साफट्रेक्शन जरा ध्यान देना यह लिखा का है लिए है इसका मतलब क्या है यह इसलिए लिखा है कि जरा सीरियल में चलना rule by rule जैसे पहले बच्पन में परार्थना के लिए लाइन लगती थी न तो उसमें बड़े लोग जो है पीछे चोटे आगे जो कोई बड़ा आगे खड़ा हो जाता था मर कंटाप कंटाप पड़ता था तो बस वह इसे समझना है कि rule by चलना है इनको सबसे आगे खड़ा करना है मतलब किसी सवाल में अगर अगर सारे चिन लगे हैं सारा ये सब कुछ दिया है तो सबसे पहले ब्रेक अठल करना उसके बाद आफ फिर डिबीजन फिर मल्टीपल चलिए देखते हैं आपको दिखाते हैं कैसे क्या होगा इसको मिटा देंगे याद रखना अभी आपनोट कर लो जल्दी से तो पहले आप डिबीजन करोगे निकी भाग करोगे इसको तो जब आप नौ में तीन से भाग करोगे तो तीन आएगा और ये धन दो जो है और इसको ऐसे लिख लोगे इसमें कोई छेड़ खानी नहीं करना है इसको जोड लोगे तो ये पांच हो गया बस ये आपका अंसर हो गया लेकिन ज़रा सोचिए अगर आपने बोर्ड मास्ट रूल फालो ना किया होता तो क्या होता बहुत बुरा होता वो क्या होता ये आपके सामने में दिखा रहा हूं क्या होता मानते हैं कि हम board mask का rule नहीं लगाते हैं चलिए हम पहले भाग नहीं करेंगे कौन कहता है हम क्यूं भाग करें हम पहले जोड़ेंगे तो चलो जोड़ लो 9 को ऐसे लिख लो divide by 3 में 2 जोड़ोगे 5 5 से भाग करोगे नो कटेगा कभी पूरा time नहीं कटेगा lifetime नहीं कटेगा अटक गए ना मामला गडबड हो गया ना फिर ये कभी कटने वाला नहीं है आप इसी में उलज़े रहोगे lifetime उलज़े रहोगे decimal में आएगा कुछ लोगों की दिल में आ रहा होगा वो बात अलग है लेकिन rules आहीं नहीं है बात समझ में आई ना इसको नहीं दिखाएंगे आपको उतार ले ना इसको समझ गए होगे तो आगला चलते हैं जरा इसको देख लेना बस एक ही इद्बार में भागना मत इसको मैं मिटा रहा हूँ ऐसे आपके सामने ही जो की नहीं मिटाना चाहिए था फिलहाल देखना देखो भाई सबसे पहले कोश्टा काया था ब्रेकट ना भी तो पहले इसमें ब्रेकट हल कर लो ब्रेकट के अंदर जो भी बवाल है पहले सालबो कर लीजिए उसके बाद बाहर आएंगे तो पहले वहां तक जो भी है वैसे लिख लेंगे तीन प्लस साथ माइनस तैताली से टू सबस्ट रेक करोगे कितना आएगा फोर्टीवन तो यह हो जाएगा फोर्टीवन इन्टू हो जाएगा फाइब ज़रा ध्यान देना कोश्टा खतम हो गया है अब क्या होगा वोर्ट मास रूल लिख लो कापी में उसमें जोड़ते जाओ पहले क्या आता है हम सब लिखवा दियें अब नहीं बोलने वाले तो उसमें सबसे पहले गुड़ा आएगा इन तीनों में तो आप इसको ऐसे बराबर लिख लो छोटा छोटा सा प्यारा सा और ये गुड़ा करोगे जब तो पांच इकम पांच पांच चुग बीस दुईसो पांच होईगा बाद समझ में आ रही न अब क्या करोगे ज़रा सोचना अब जोड़ेंगे पहले घटाएंगे बाद में तो जब जोड़ोगे तो दस होई जाएगा माइनस दुईसो पांच इसमें से जब दस घटाओगे तो कत्ता आएगा अरे जी दुईसो से पांच से दुईसो पांच से जब पांच घटाओगे तो दुईसो आथा जब दुईसो पांच से पांच घटाओगे तो दुईसो आथा लेकिन ये जबरजस्ती 10 घटवाय रहा है तो क्या होगा 205 कम हो जाएगा यानि कि 205 कम होगा 1095 आएगा जरा जनरल साइंस जनरल माइंड का यूच कर लीजिए आपके सामने आपका अंसर आपकी कनफ्यूजन क्लियर हो चुकी अगला कुश्चन जरत ध्यान देना जैसे आपने देखा होगा चावल खाने में बहुत मज़ा आता है और मिटी के घड़े में कोई भी चीज रखा हो बहुत सुंदर लगता है लेकिन उस मिटी के घड़े को बनाने में एक घंटे का टाइम जाता है चली आगे दिखाते है इसमें सब कुछ लगा है न हर एक चिन है कोईश्टक भी है तो पूरा का पूरा बोर्ट मास रूल इसमें अपलाई होगा ये देखना है यहाँ पर कभी न भूलना बोर्ट मास रूल ब्रेकट सबसे पहले आता है ब्रेकट चलो ब्रेकट तक सारा डीटियल वैसे लिख लो जहां तक कोईश्टक लगा उसके पहले का सब कुछ बिना किसी छेड़ खानी के बिना किसी बदलाओ के लिख लिए न ब्रेकट के अंदर जो भी महाल है उसको क्लियर कर दो ब्रेकट के अंदर है नाइन माइनस एट अगर सब्ट्रेक करोगे वन आयेगा बात खतम अब इसमें ओफ आफ वन यानि कि आफ मतलब का अगला लाइन पे आओ जितना ये है ना जितना अच्छा उतना लाइन में लगेगा दूसरा लाइन में क्या करेंगे ओ याफ आफ है ना तो वहाँ तक ऐसे लिख लो इसको ये लो वहाँ तक ऐसे लिख लो बिना किसी बदलाओ के अब देखो आफ आफ का मतलब होता है गुड़ा का यानि यहां लग जाएगा गुड़ा बात समझ में आई ना यह हो गया काम खतम एक बात ज़रा थोड़ा समझ ना गुड़ा कचिन लगा कि छोड़ेंगे नहीं क्योंकि आफ मतलब होता है गुड़ा हम गुड़ा कर लेंगे जब वन का वन में गुड़ा करोगे तो क्या आएगा वन का वन में गुड़ा करोगे फिर वन आएगा काम खतम बाद समझ में आई न यानि कि हमने आफ वाला परकिरिया खतम कर लिया आगला लाइन डी मतलब डी बीजन अब हम करेंगे भाग तो चलो भाग पर आ जाते हैं क्या दिक्कत क्या है इसमें आजाओ जल्दी से भाग का चिन जहां लगा है उसके पहले तक वैसे लिख लो बिना किसी बदलाओ के हमने लिख लिया पांच माइनस अब इसमें देखो भाग लगा है अब इसके आगे मतल लिखना ये डिबाइड का साइन है टू से टू को डिबाइड करोगे वन आएगा नहीं आएगा तो बता देना दो से दो में भाग करोगे एक आएगा गुडा कचिन लगा के वन लिख दिया फंड़ा क्लियर है अगला है यम मतलब मल्टिपल अब गुडा आगई बारी गुडा की जहां पर गुडा लगा है वहां तक ऐसे लिखते चले जाओ बिना किसी बदलाओ की ये वन इसको गुडा करोगे वन आएगा बात समझ में आया एडिशन और सफ्ट रेक्शन दो बचे है चोटे और बड़े भाई तो सबसे पहले सम्मान बड़े भाई को कलियर करेंगे इनको जोडेंगे दियो जाएंगे सतरा और फिर अब जो कोई नहीं बचा तो कोई नहीं लफडा इसको गटाए लो बस हो गया उत्तर आगया समझ में आया ना अगर अभी तक लाइक नहीं किये न तो ये इतना बड़ा आचार मत करिएगा जल्दी से लाइक करिए तुरंद लाइक करिए चायट के जो आ रहा है ना चायट का आफशन को हाइड कर दीजिए तुरंद लाइक करिए और अगर अभी तक आपने पीवियर स्टडी लाभाद को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये आपकी जिंदकी की बहुत बड़ी भूल है इसको सुधारिये जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए तुरंद करिए बिल्कुल अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं पेज पर तो पीवियर स्टडी का फेस्बुक पेज अवस से लाइक करें दोस्तों आपने सुना है उसको चीर भाट दूँगा आग लगा दूँगा जी बिल्कुल आप भी इसको ऐसे ही कुछ करना है कहने का मतलब पॉजिटिव वे में लीजिएगा इसको देखिए इसमें सब कुछ है हर एक परकार का कोष्टाक है चार परकार का कोष्टाक हमने दिखाया था इसमें राम, लखन, भरत, सकुर्धन सब ही हैं तो जरा ध्यान से देखना बहुत सम्मान के साथ सबसे पहले क्या करते है बड़े का सम्मान ज़्यादा होता न आपको मालूम है कि चारो भाईयों में सबसे ज़्यादा स्री राम, चंद, जी पूजे है और हर कोई उन्हें मानता है है न, दूसरे नंबर पर भरत जी तीसरे पर हैं अब आप लोग समझ गया होंगे हम किसी का नाम नहीं लेंगे तो कुल मिलाकी यह जान लीजिए कि जो होता है सबसे बड़ा वो सबसे पहले यानि कि बड़ा ब्रेकर सबसे पहले फिर यह मजला कोश्टक दूसरे नंबर पर उसके बाद छोटका कोश्टक तीसरे नंबर पर और एक है बड़ा ही गड़बर नटखट सा वो क्या है रेक्हा कोश्टक रेक्हा कोश्टक ऐसे सीधा यह चौते नंबर पर हल होता है सही बोला मैं ने? बिल्कुल नहीं सही बोला इसमें हमने सब कुछ बिलकुल सही बोला है केवल ये जो चोटका है ना आप कहोगे कि छोटा सबसे बाद में ना छोटा बहुत जिद्धी होता है छोटा जो होता है ना मतलब उस सबसे पहले तो अब आप ध्यान देना यहाँ पर अब आप काफे उलजे होंगे पहले अगर इन तीनों की तुलना करेंगे इन तीनों की किसकी मजला बड़ा और छोटा इन तीनों की कंपेर करोगे तो इन तीनों में सबसे पहले बड़ा वाला सबसे पहले क्या करोगे छोटा वाला करोगे फिर मजला और फिर बड़ा ठीक न अगर इसको भी मिला लोगे तो सबसे पहल सबसे छोटा चलिए छोटा पर चलते हैं यहां पर हमने थोड़ा सा मिश्टेक कर दिया उसके लिए माफी चाहते हैं जो सबसे पहले बड़ा कोश्टक के लिए आपको बताया ना तो देखें गलतियां हर किसी से होती है इस वीडियो में इस कलास में बहुत सी अच्छा यह भी उनको भी देखिएगा मुझे मालूम है क्या गड़बड है कुछ भी गड़बड लिखा नहीं सिर्फ बोला एक वर्डबस की सबसे पहले बड़ा होगा जबकि सबसे पहले पर एक रेखा कउश्टक 12 से 11 सब्सक्रेग करो ढूंआएगा बात समझ में आई हो गया इसका काम खतम रेखा कोश्टक हो गया आप चोटा कोश्टका खलोगा और वहां तक ऐसे लिख लेंगे बीना किसी बदलाओ के चोटा कोश्टक और यह हो गया ऑप समंझ में आई न अब क्या करोगे सिंपल सी बात है अब करेंगे क्या हम क्या करेंगे कोईश्टा को खोल लेना है इसको अगर आप गुड़ा भी कर लोगे तो कोई मतलब नहीं कोई फरक नहीं पड़ेगा यानि कि अब आप मजला कोईश्टा ख़ल करोगे तो यह जुड़ जायागा और दो निराज तो मत होना निराज मैद सिखाने की पूरी गारेंटी होगी बस हमारे साथ बने रहना अभी तो ये तीसरी कलास है अभी तो ये डेमो कलास की तीसरी कलास है अभी तो आपने कोई originल कलास देखा ही नहीं अभी तो केवल पार्टी सुरू हुई है मूवी तो वाकी है ना ट्रेलर है मित्रों अब क्लास तो छोटी होगी लेकिन बात बहुत बड़ी होगी इसमें पंदरा मिनट की क्लास में हम लोग एक घंटे से ज़्यादा का मैटर इसमें सामिल करेंगे छोटी क्लास बहुत मज़दार गागर में सागर होगी ज़्यादा बात नहीं ज़्यादा टाइम नीट बेस्ट होगा इस तरह से बाद में आप लोग वीडियो देखेंगे इसको अपने दोस्तों में जरूर सेर करना हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और अगर आप क्लास को कंप्लिट करना चाहते हो रियल में क्लास देखना चाहते हो यह तो डेमो है तो उस क्लास को जॉइन करिए वटसप नंबर पे कांटेक्ट करिए कोई भी चार्ज नहीं है अगर आप इसको फेस्बुक पर प्लास बिल्कुल फ्री करिएगा और मैत हासाने को सब्सक्राइब करिएगा इसके अलामा बिजिट करिएगा pbrstudy.com अन्ने स्टडी माटरियल के लिए हम से जुड़े रहने के लिए किसी परकार की इंक्वारी, सुजहाओ, सिकायत अथवा अन्ने किसी जंजट के लिए आप इस नंबर पर कांटेट कर सकते हैं अज के लिए इतना ही बहुत-बहुत सुक्री आप सभी को इनी बातों के साथ जै हिंद, जै भारत, मैरा अचकुमारे दुबंसी फिर से मिलूँगा एक नई कलास में, एक नई उम्मीद के साथ तब तक के लिए बेस्त रहें, मस्त रहें और हाँ थोड़ा गुजारिश करिएगा कि हम दुबारा आपके सामने आएं क्योंकि हमारे जिंदेगी में बहुत खत्रा आया हुआ है बहुत बहुत सुक्री आप सभी को चलते हैं फिर आज के लिए इतना ही, धन्यवाद